जनास्पताल में तुचा रोगी की भरमार डॉक्टर आरे सुधाकर ने दी जान करी हो अस्ताल में गर्मियों के चलते तुचा रोगी की भरमार हो गई है डॉक्टर आरे सुधाकर लगबग 300-400 मरीज प्रदिन देख रहे हैं साक्ष नूज की इस रियलिटी टेस्ट में आज देखा गया कि सेंक्रों की तादात में मरीज तुचा सम्मंदी उप्चार ले रहे हैं साक्ष नूज की पिसे इस परताल के बाद डॉक्टर आरे सुधाकर से बाच्चीत हुई उन्होंने बताया किस तरह रोग मरीजों को धूप से होने वाले इल्फेक्शन से बचा जा सकता है साथ ही उन्होंने ऐसे लोगों को भी सचेत करने का प्रयास किया है जो तुचा शम्मंदी रोगों की ओर ग्रसित होते जा रहे हैं पेस है ये रिपोर्ट ज्यादा हो रहा है गर्मी को ऐसे जिसे हंदी में मरोरी और घमोरिया कहते हैं तो लोगों को सूखे कपड़े पहना चाहिए धीरी डाले कपड़े पहना चाहिए और शरीर क्या कहते हैं ज्यादा गिला ने रहना चाहिए और साब सफाई के पिसेज धान रखें, सिर्म में तेल ना डालें, तेल बहएके शरीर पर आता है तो वह भी नुक्षान पहुचाता है और कुछ परेवन उसके? और कुछ परेवन उसके पहुचाता है, साब सफाई रखें, भीरा ले कपले पहने, और पानी खूब पीए हैं, पानी कहना चाहिए हैं, क्या होता है उसके वारस पी सकते हैं चिकराइक वाली चीजे नाठा है, दूसरा है आज कल फंगर इंफेक्शन हो जादा हो रहा है, जहां पर नमी होगी वहां पर फंगर इंफेक्शन जादा होगा, इसलिए वो ही कपले सूखे रहें, खोली जगए पर रहें और ज्यादा नमी वाली जगए पर ना रहें